हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका टीम सर में। बात करने वाले अपना जो आज के लिए The Hundred का यहाँ से मुकाबला रहने वाला है, जहाँ पर एक तरफ है ट्रेंट रॉकेट्स और दूसरी तरफ है बर्मिंघम फिनिक्स, जिनका पहला मैच बहुत ख़राब गया बट दूसरे मैच में वापसी फिलहाल इन्होंने भी करी ली। और आज के लिए आपको जो प्लेयर अवेलेबल नहीं थे वो भी खेलते हुए नजर आएंगे और सारे बड़े बड़े प्लेयर्स हैं, मतलब इंपॉर्टेंट बनते हैं। आ, तो वो कौन से रह सकते हैं कौन से नहीं, सारी चीज़ों के ऊपर बात करेंगे एक एक करके। तो वीडियो को आखिर तक देखना ताकि पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिले, कहीं भी कुछ भी छूट ना जाए, ठीक है। तो आखिर तक देखोगे तो ही फ़ायदा मिलेगा। और साथ साथ वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हुआ है, चैनल पर नए हो तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लो। ज़बरदस्त प्रेडिक्शन वीडियोस डेली आपको the hundred, T N P L या अदर जो टूर्नामेंट्स होते हैं, इंटरनेशनल मैचेस होते हैं, सबके देखने को मिलते रहेंगे। तो हम्म, सब्सक्राइब कर लो। और साथ साथ एक और काम करना, डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है, वो भी ज़रूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहाँ पर ज्वाइन होना भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर वीडियो देख लेते हो, फिर उसके बाद में जो भी अपडेट्स वगैरह आती है डेडलाइन से जस्ट पहले, तो आपको वहाँ देखने को मिलती है, ठीक है। बाकी चलते हैं ज़रा अपना मैच के ऊपर। रात को ग्यारह बजे रहेगी मैच की हेडलाइन, नॉटिंघम में खेला जाएगा, मतलब कि ट्रेंट ब्रिज का होम ग्राउंड है, बर्मिंघम अवे टीम है। बारह में यहाँ पे भाई सात मैचेस बैटिंग फर्स्ट, पांच बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने जीते। यहाँ पर ना जनरली टारगेट डिफेंड हो रहे हैं पिछले दो साल से, ठीक है। ये जो आप देख रहे हो ना चेज़ करने वाले मैचेस, अब इसका थोड़ा सा मैं ब्रेक डाउन बता देता हूँ। तो जो शुरुआत का जो सीज़न रहा था ना, उसमें जो मैचेस थे वो चेज़ हो रहे थे, मतलब दो हज़ार इक्कीस में। बट दो हज़ार बाईस और दो हज़ार तेईस ये दो सीज़न ऐसे गए जहाँ पर जो मैं बोल सकता हूँ ना कि बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम है वो बहुत बढ़िया करके गई, चाहे एक सौ तीस बने वो भी यहाँ पर डिफेंड हो गए थे। तो उस तरीके का ये जो है ग्राउंड रहा है पिछले दो साल में। इवन यहाँ पर जो भी रिसेंटली में टी ट्वेंटी ब्लास्ट के मैचेस रहे ना, वहाँ पर भी टारगेट डिफेंड हुए हैं। लाइक वन फिफ्टी फोर बना डिफेंड हो गया, वन सेवेंटी थ्री बना डिफेंड हुआ। आ, ये तो चलो ऑब्वियसली चेज हो जाना तो फिफ्टी सेवन में तो क्या डिफेंड होता, वन फिफ्टी थ्री यहाँ पर चेज हो गया था, ठीक है। तो कम से कम आप देखोगे तो पिछले चार मैच में दो डिफेंड हो चुके हैं, दो चेज हो गए। यहाँ पर बैटिंग लंकाशायर ने बेहतर की थी तो चेज करके चले गए, वरना थोड़ा सा पीछे मैं बोलूँगा ये भी रह ही जाते। बाकी विकेट्स की अगर बात करें तो यहाँ पर पेसर स्पिनर दोनों अच्छा करते हैं। जहाँ पर पेसर्स के नाम तो दोनों इनिंग में विकेट है, बट स्पेशली जो स्पिनर्स हैं वो पहली इनिंग में बढ़िया करते हुए नजर आए पिछले चार टी ट्वेंटी ब्लास्ट के मैचेस में। अब टी ट्वेंटी ब्लास्ट में तकरीबन देखो स्कोर ऐसा रहा है कि वन फिफ्टी, वन सिक्सटी ऐसा वाला। हंड्रेड वाले मैच में भी आप कहीं ना कहीं यही सेम स्कोर जो है वो एक्सपेक्ट करके चल सकते हो कि भाई एक सौ साठ, एक सौ पैंसठ, एक सौ पचास जो है वो स्कोर बन सकता है। इससे ऊपर थोड़ा सा मुश्किल रहता है इस ग्राउंड पर बनाना, ठीक है। इवन पिछले साल भी नहीं बना था, पिछले साल भी जो हाईएस्ट स्कोर था वो वन सेवेंटी के आसपास कहीं पर था, ठीक है। एग्जैक्ट मेरे को याद नहीं, बट वन सेवेंटी के आसपास वो कहीं पर था। और लोएस्ट स्कोर यहाँ पर एक सौ तीस, एक सौ पैंतीस के अराउंड था, जो कि डिफेंड हो गया था। बाकी प्लेइंग इलेवन की बात करें यहाँ से ट्रेंट रॉकेट्स की तरफ से, बट पहले आपको बेंच का बताता हूँ। तो देखो बेंच में ना इनके पास में जो रूट है, हो सकता है खेले, हो सकता है ना खेले। अभी के लिए जो रूट के ऊपर कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है। राशिद खान आपको खेलता हुआ ज़रूर यहाँ से जो नज़र आ जाएगा, पिछले मैच में भी खेला था। बस ट्रेंट रॉकेट्स की तरफ से तो यही थे, वैसे भी दो खिलाड़ी जो पहले नहीं खेल रहे थे अब बस खेलेंगे। तो बाकी उसके अलावा ट्रेंट रॉकेट्स के प्लेइंग इलेवन की बात करें, एडम लेथ, टॉम बेंटन आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसमें साथ में फिर तीन नंबर पर हेल्स है। और जैसे मैंने लास्ट मैच में बोला था कि भाई तीन नंबर पर हेल्स बिल्कुल भी सही नहीं है, एडम लेथ भी कुछ ज़्यादा खास नहीं कर रहा है। टॉम बेंटन फिलहाल के लिए सही फॉर्म में, पहले में 66, दूसरे में 45, उससे पहले भी कुछ पारियां बढ़िया यहाँ से टॉम बेंटन की तरफ से देखने को मिली है। तो टॉम बेंटन एक वो थोड़ा सा रिस्क ज़रूर रहेगा आपकी टीम में, एक वो हिट और मिस टाइप थोड़ा सिलेक्शन रहता है टॉम बेंटन का, बट हाँ कहीं ना कहीं एक सी वी सी करने के लिए मेरे को लगता है कि काफ़ी अच्छा ऑप्शन यहाँ से बन सकता है। हेल्स को टीम में रख सकते हो, बट सी वी सी के लिए फिलहाल उतना कन्विंसिंग नहीं रहेगा, क्योंकि तीन नंबर पर हेल्स बहुत कम देखा है मैंने कि अच्छा करता है, ठीक है। हालांकि कर देता है कुछ मैचेस एक दो ऐसे आते ज़रूर है, क्योंकि भाई देखो ऐसा है कि बैट्समैन तो है ही, वो अच्छा खेलता है तो किसी भी नंबर पर किसी ना किसी दिन तो चलेगा, बट ज़्यादातर ओपनिंग बढ़िया करता है। तीन नंबर पर वो है कि दस में से दो मैच में, दस में से तीन मैच में चलता हुआ दिखेगा। बाकी सैम हैन है, अच्छी फॉर्म में चल रहा है, पिछला मैच ख़राब गया, मैं तो खुश हूँ बल्कि अच्छा है कि ख़राब गया, अब अगले मैचेस के लिए ज़्यादा वो नहीं रहेगा कि ख़राब जाए। बाकी हाँ सैम हैन बिल्कुल देखो इंपॉर्टेंट तो है, क्योंकि रिसेंट फॉर्म काफ़ी बेहतर है और एक मैच जब फ्लॉप जाता है, ये फिलहाल के लिए उस तरीके के फॉर्म में कि एक मैच फ्लॉप जाता है उससे अगला मैच काफ़ी बेहतर खेलता है। तो grand league, mini grand league के लिए एक सी वी सी ट्राई कर सकते हो, स्पेशली अगर पहले बैट करे तो। उसके बाद में यहाँ से नेक्स्ट है रोमन पावेल, सत्ताईस इन्होंने बनाए। बाकी इमाद वसीम है, पिछले दोनों मैचेस में विकेट इमाद वसीम ने सही निकाले, दो मैच तीन विकेट हो चुके हैं, पहले में एक दूसरे में दो। देन आते हैं राशिद खान, पहले ही मैच आया और पंद्रह रन और साथ में दो विकेट देखने को मिले। और रिसेंट में भाई राशिद खान ने रन भी बनाए, अच्छे से बनाए, पचास ये मारा, फोर्टीन यहाँ पर फ्लॉप हुआ था, यहाँ पर फिफ्टी फाइव, अब आते ही पंद्रह रन बनाए हैं और साथ में दो विकेट भी निकाले। इवन बॉलिंग भी काफ़ी बेहतर रही है, एक दो एक तीन ज़ीरो दो, और अब तो मैं बोलूँगा कि रिकॉर्ड भी बनाने जा रहा है भाई, तीस विकेटें चाहिए हाईएस्ट टी ट्वेंटी विकेट से। और ये भाई तुम पच्चीस साल का है आदमी, <laughs> ये चालीस का होगा, स्पिनर वैसे भी लंबा खेलते हैं, चालीस का होगा ये पंद्रह सौ दो हज़ार विकेट निकाल देगा टी ट्वेंटी में और अलग ही एक रिकॉर्ड सेट कर देगा। एक तो पता नहीं क्या है इसने एज का कर रखा है, बढ़ती नहीं है, पिछले आठ साल से ये पच्चीस का ही है। बाकी उसके बाद में यहाँ से Jordan Thompson, left hand bat right arm medium, चार रन एक विकेट पिछले में निकाले, पचास रन तीन विकेट उससे पहले। रिसेंट फॉर्म देखो थॉम्सन का काफ़ी बेहतर है, आते ही चार रन एक विकेट भी थॉम्सन की तरफ से देखने को मिला। एंड कहीं ना कहीं मैं मानता हूँ कि इंपॉर्टेंट प्लेयर थॉम्सन यहाँ से बनता है, बैटिंग से भी अच्छा कर सकता है इनकेस अगर बैटिंग तक पहुँच गई, थॉम्सन तक बैटिंग पहुंची और उसके बाद में बॉलिंग भी बेहतर करता है। एंड ज़्यादातर ऐसा है कि पंद्रह बीस बॉल डालकर ही जाता है, ऐसा नहीं कि पाँच सात बॉल डालकर रह गया, पंद्रह बीस बॉल डालकर ही जाता है पूरी। उसके बाद में लुइस ग्रिगोरी है, पहला मैच दो, दूसरा मैच में जीरो विकेट थे एंड बैटिंग भी काफ़ी नीचे कर दी गई ग्रिगोरी की, ये थोड़ा सा सरप्राइजिंग था। बाकी ल्यूक वुड दो मैच एक विकेट यहाँ से देखने को मिला। रिसेंट फॉर्म ल्यूक वुड का उतना बेहतर है नहीं, बट हाँ कहीं ना कहीं अगर लेना चाहो तो ऑप्शन आपके पास में ज़रूर है। देखो ल्यूक वुड का नई बॉल के साथ में चांस है कि विकेट निकाल सकता है, वैसे भी दूसरी टीम की जो ओपनिंग है वो उतनी बेहतर है नहीं फिलहाल के लिए।
नेक्स्ट उसके बाद में आपको राइट आर्म पेसर देखने को मिल जाता है सैम कुक, दो विकेट यहाँ से इन्होंने निकाले, काफ़ी अच्छी बॉलिंग की थी सैम कुक ने। बाकी ये है ट्रेंट रॉकेट्स की तरफ से प्लेइंग इलेवन। अब बाकी अगर देखो बात की जाए इधर से नेक्स्ट इनके बेंच की, सरप्राइजिंग रहा कि क्रिस ग्रीन तीन विकेट निकाले, पच्चीस रन बनाए, भाई को बाहर बैठा दिया इन्होंने, राशिद खान आ गया था ना क्योंकि, और साथ में ओली रॉबिन्सन को बाहर बैठाया गया जिसके जीरो विकेट थे। बट हाँ इनकेस अगर क्रिस ग्रीन आता है टीम में तो इंपॉर्टेंट तो रहेगा देखो। एंड इवन सामने लेफ्ट हैंडर्स भी आज के लिए आपको देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि बेन डकेट है, मोइन अली है, ये सब। आ, बाकी उसके अलावा टॉम अल्सोप है, चांस थोड़े से कम लगते हैं बट हाँ ठीक ठाक बैटर है ये भी। जॉन टर्नर काफ़ी बढ़िया बॉलर है, केल्विन हैरिसन एक डिसेंट यहाँ से विकेट वगैरह हालांकि उतने नहीं है केल्विन हैरिसन के नाम पिछले आ, कुछ मैचेस में। राइली मेरेडिथ यहाँ से काफ़ी डिसेंट ऑप्शन बनता है, इनकेस अगर खेलता है तो चांस है कि एक विकेट निकाल सकता है। और जो रूट भाई अगर खेले तो देखो जो रूट ने पिछले The Hundred खेला तो रन बनाए थे, ठीक है, तो इनकेस अगर खेले तो हो सकता है आपको रन वगैरह बनाता हुआ नजर आ जाएगा। रिसेंटली टी ट्वेंटी ब्लास्ट खेला था, उसमें भी आप देखोगे ना तो रन वगैरह बढ़िया बना रखे और अभी टेस्ट में भी अच्छी बैटिंग करके आ रहा है। तो ये रहती है ट्रेंट रॉकेट्स की प्लेइंग इलेवन। बाकी रूट के ऊपर जैसा मैंने बताया कि कोई भी ऐसा न्यूज़ है नहीं कि खेलेगा कि नहीं खेलेगा। बाकी उसके अलावा इनकी बॉलिंग की बात की जाए, पिछले मैच में इन्होंने तकरीबन सात बॉलर यूज़ किए थे, बट मेनली इनकी तरफ से छः बॉलर से आपको बॉलिंग होती हुई नजर आ सकते हैं ज़्यादातर, ठीक है। एडम लिथ तो बस कूद पड़ा था पिछले मैच में, पाँच बॉल में हालांकि सात रन दिए थे इसने, पाँच बॉल डाली थी। ल्यूक वुड ने दस बॉल डाली, नई बॉल के साथ में डालता है ल्यूक वुड, एक तो पावर प्ले में एक डेथ में, ठीक है। मतलब ऐसा है कि आपको ज़ीरो से दस के बीच में बॉल डालता हुआ नजर आ जाएगा, इवन पंद्रह तक भी, और उसके बाद में एटी फाइव से और लेके हंड्रेड तक बॉलिंग कर सकता है। अब बाकी ओवर के मामले में तो मैं कैसे बताऊँ, यहाँ डलती बॉल है। हाँ, बाकी इमाद वसीम नई बॉल के साथ में डाल सकता है, बीस बॉल इसने डाली, दो विकेट निकाले थे। सैम कुक बीस बॉल सैंतीस रन दो विकेट थे। ग्रिगोरी ने दस बॉल डाली थी। राशिद खान के नाम बीस और थॉमसन देखो यहाँ से वापस है पंद्रह बॉल डालकर गया था, लिथना डालता तो बीस ही डाल देता पूरी। तो ये इनके पिछले मैच की बॉलिंग रही थी। उसके बाद में अगर नेक्स्ट बात, उसके बाद में देखो बात करें बर्मिंघम फिनिक्स की, जो प्लेइंग इलेवन यहाँ से रह सकते हैं, ऋषि पटेल, एन्यूरिन डोनाल्ड आपको ओपन करते हुए दिख जाएंगे। और दोनों ही मैचेस में जो ओपनर्स हैं बर्मिंघम फिनिक्स के वो रहे हैं यहाँ से फ्लॉप, इसी वजह से ल्यूक वुड नई बॉल के साथ में चांस है कि विकेट निकाल सकते हैं। बाकी नंबर तीन, नंबर चार, नंबर पाँच, नंबर छः तक मैं बोलूँगा इनकी बैटिंग फिर ठीक है। लिविंगस्टन ने हालांकि ज़्यादा कुछ किया नहीं है, बट हाँ एज अ स्ट्रॉन्ग तो कहीं ना कहीं निकल कर आते हैं। पिछले मैच में बॉलिंग कराए थे जीरो विकेट। डैन माउसली उनतालीस रन और एक रन उन्होंने पिछले दो मैच में बनाए हैं, बट विकेट लेस अभी तक ये भी रहे हैं। उसके बाद में मोइन अली, सबसे सरप्राइजिंग चीज़ मोइन अली ने रन तो नहीं बनाए, एक और ज़ीरो ही देखने को मिले, बट बॉलिंग भी नहीं करा रहा है। तो एक टीम में चाहे रख लेना, बट सी वी सी के लिए मोइन अली फिलहाल उतना ज़्यादा सेफ ऑप्शन नहीं है, क्योंकि पिछले मैचों में सिर्फ एक ही बॉल डाली थी, वो भी तब जब दूसरा खिलाड़ी इंजर्ड हो गया था, ठीक है। अदरवाइज मोइन अली ने बॉल को हाथ भी नहीं लगाया पिछले दोनों मैचेस में। जैकब बेथल की तरफ से बैटिंग काफ़ी सही होती हुई दिखी है, फोर्टी थ्री ट्वेंटी टू ले सकते हो आज के लिए भी।
एक अच्छा ऑप्शन रहता है, वैसे बेथल अच्छा खिलाड़ी भी है। आ, उसके बाद में बैनी हावल है, पिछले दो मैच एक में तो बॉलिंग नहीं कराई थी बैनी हावल ने क्योंकि स्कोर सामने काफ़ी कम था, 24 बनाए थे, बट अगले मैच में बॉलिंग कराई भी, साथ में 24 रन भी बनाए, एक विकेट भी निकाला। आज के लिए भी कहीं ना कहीं वो इंपॉर्टेंट ऑप्शन यहाँ से बैनी हावल रहता ही है। नेक्स्ट उसके बाद में जेम्स फुलर है, right hand bat right arm pacer, छः रन जीरो विकेट, बारह रन जीरो विकेट, बीस रन जीरो, बीस रन जीरो और एक रन दो विकेट। तो ठीक ठाक सा फॉर्म जेम्स फुलर का दिख जाता है, बट पिछले मैच में वो चार ही बॉल इधर डाल के गए थे, पूरी पाँच भी नहीं करके गए थे, थोड़ा सा रिस्क रहेगा आज के लिए, हो सकता है ना भी खेलें। बाकी उसके बाद में यहाँ से सीन एबट बढ़िया बॉलिंग, चार विकेट। अब जैसा मैंने लास्ट मैच बोला था कि एक मैच में जीरो विकेट देख के ड्रॉप मत कर देना, चार विकेट देखो निकाल दिए। आज के लिए भी सीन एबट इंपॉर्टेंट बनेगा। एडम मिलने की तरफ सरप्राइजिंगली दोनों मैचेस विकेटलेस है अभी तक, बट मिनी ग्रैंड लीग में पीछा मत छोड़ना इस खिलाड़ी का, क्योंकि मिलने भी अच्छी बॉलिंग करता है, जानते हैं उनको पता ही है, जिनको नहीं पता उनको बता देता हूँ। मिलने विकेट निकाल सकता है भाई। रिसेंट फॉर्म भी अगर आप मिलने का देखोगे तो ठीक ठाक सा रहा है, उतना कुछ ख़राब नहीं था। बाकी टिम साउदी दोनों मैचेस और दो दो विकेट टिम साउदी के नाम यहाँ से रहे हैं, एंड डेफिनेटली टिम साउदी यहाँ से बॉलिंग करते वक्त इंपॉर्टेंट रहने वाला है। चांसेस है कि शुरुआत में विकेट निकाल रहा है टिम साउदी तो एक ना एक ओपनर को शुरुआत में ले जाए, और सामने वाले तो दोनों आ, कहीं ना कहीं वो एक ओपनर एडम लिथ नंबर तीन के खिलाड़ी हेल्स विकेट दे ही रहे हैं फिलहाल के लिए। बेंच की बात की जाए तो उनके पास में टॉम हैम भी है, बट फिलहाल के लिए बाहर बैठाए गए एक मैच के बाद में। लुइस किम्बर, जैमी, अब यहाँ से जैमी स्मिथ, डकेट और क्रिस वोक्स तीन ऐसे ऑप्शन हैं जो पहले नहीं खेले थे बट अभी हो सकता है खेल जाए। अब मैंने जब इनका इंस्टा चेक किया तो भाई उसमें मेरे को एक खिलाड़ी देखने को मिला जो कि टीम के साथ में नेट प्रैक्टिस वगैरह में सब इन्वॉल्व था, वो था Ben Duckett. Chris Woakes, Jamie Smith के ऊपर कोई भी अपडेट नहीं है, बट इनकेस अगर खेले तो हो सकता है वोक्स बाहर बैठे, जैमी स्मिथ को मौका मिल सकता है टीम में, एंड बाकी बेन डकेट इंपॉर्टेंट रहेगा इनकेस अगर खेलता है तो, क्योंकि नेट प्रैक्टिस में था तो मोस्ट प्रॉब्ली खेलेगा, और खेलेगा तो किसकी जगह पर, यहाँ से क्या बोलते हैं ऋषि पटेल वगैरह की जगह पर आ सकता है। चांसेस एन्यूरिन डोनाल्ड और ऋषि पटेल के ही रहेंगे, वो क्या बोलते हैं चेंज होने के, ठीक है, टीम से। तो इस वजह से बेन डकेट अगर खेलता है तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में इनके ओवर्स की बात की जाए, इन्होंने पिछले मैच में यूज़ कर दिया सात बॉलर, आठ सॉरी सात भी नहीं आठ। मिलने ने बीस बॉल कराई पैंतालीस रन, टिम साउदी ने बीस बॉल कराई बट दो विकेट लिए मात्र सोलह रन देकर। उसके बाद में सीन एबट के नाम भी भाई बीस बॉल थी, चौदह रन, चार विकेट एबट ने निकाले। जेम्स फुलर, मोइन अली ये दोनों मिलकर बॉलिंग करके गए, क्योंकि फुलर ने सिर्फ चार बॉल डाली और उसका फिर एक बची हुई बॉल यहाँ से मोइन अली ने कराई थी। बाकी बैनी हवल बीस बॉल, लिविंगस्टन ने सिर्फ पाँच ही बॉल डाली। अभी तक लिविंगस्टन की तरह से भी उतनी कुछ बॉलिंग रही नहीं है। एंड बाकी डैन माउसले ने दस बॉल डाली थी यहाँ से, जीरो विकेट। तो ये इनके पिछले मैच की बॉलिंग रही थी। उसके बाद में अगर बात की जाए इस वेन्यू पर, बारह में से भाई नौ जीते हैं ट्रेंट ने और तीन हारे हैं। और वहीं अगर इनकी बात की जाए, इन्होंने तीन में से एक जीता है और दो हारे हैं बर्मिंघम फिनिक्स ने।
ठीक है। उसके बाद में आते हैं ज़रा अपने रनों के ऊपर, तो एलेक्स हेल्स को बहुत एक्सपीरियंस है इस ग्राउंड पर खेलने का, बस ओपन कर जाए। आ, मैं ग्रैंड लीग में भी कैप्टन बनाऊंगा इसको। 105 बॉल में 3000 से ऊपर रन है, 31 का एवरेज। बेन डकेट 31 मैच में 808 रन, उनतीस के एवरेज के साथ में, तकरीबन 30 ही है, 29.93। सैम हैन का आप रिकॉर्ड देखोगे तो चौंक जाओगे भाई साहब, 10 मैच में पाँच सौ उनतीस रन बना रखे। एवरेज की तरफ मत जाना क्योंकि 6 बार नॉट आउट रहा है तो एवरेज ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा है, बट स्टिल अगर मैं ये नॉट आउट को भी हटा दूँ ना तो भी सैम हैन ने बहुत गजब की बैटिंग की है इस ग्राउंड पर, 10 मैच में और पाँच सौ उनतीस रन बना रखे हैं। अब जिनको रिस्क लेना हो वो ले लेना, बट टीम में ज़रूर रख लेना, टीम में डेफिनेटली इंपॉर्टेंट बनेगा। फॉर्म भी अच्छा है, रिकॉर्ड भी अच्छा है, ठीक है। आ, बाकी लिविंगस्टन है 10 मैच में 383, बैटिंग लिविंगस्टन की भी इस ग्राउंड पर काफ़ी बेहतर रही है। उसके बाद मैडम लिथ है 14 मैच में 366 रन है, 26 के एवरेज के साथ में। मोइन अली ने 10 मैच में 274 बनाए हैं, 27 का एवरेज। और लुइस ग्रिगोरी ने 11 मैच में मात्र 120 रन, 24 के एवरेज के साथ में। 24 का एवरेज भी इसलिए क्योंकि 6 बार नॉट आउट है, वरना एवरेज तो 10 का ही बनता है इसका। बाकी ल्यूक वुड 26 मैच 22 विकेट, ल्यूक वुड ने विकेट थोड़े से कम निकाले हैं इस ग्राउंड पर। बाकी इमाद वसीम 15 मैच में 18 विकेट है और कैल्विन हैरिसन के नाम भी 18 मैचेस में 18 विकेट्स। मोइन अली 10 मैच में 12 विकेट है, ग्रिगोरी के नाम 12 मैच में 12 विकेट। सैम कुक 9 मैच 10 विकेट है और राशिद खान की बॉलिंग अच्छी रही है, 6 मैच में 9 विकेट, इवन स्ट्राइक रेट भी 13 का ही है सिर्फ। हेड टू हेड की अगर बात करें, इन दोनों टीम के बीच में 6 मैचेस हो चुके हैं। अब सरप्राइज हो जाओगे कि बाकी सब टीम के तीन तीन ही मैच हुए 3 साल में, इनके 6 कैसे हो गए? क्योंकि देखो इस टूर्नामेंट का रूल कुछ ऐसा है कि जो क्लोज आर्क राइवल होते हैं वो दो दो मैचेस खेलते हैं, ठीक है, जो मतलब लोकल राइवल्स होते हैं, तो इस वजह से आ, बाकी सब एक एक, तो ये बड़ा अजीब सा रूल है, बट हाँ इन्हीं का है। तो 6 मैच में से 2 जीते ट्रेंट ने, 3 जीते बर्मिंघम ने, एक मैच इनका नो रिजल्ट रहा है। पिछले साल 2 हुए थे जिसमें से एक तो नो रिजल्ट रहा था और एक जो मैच था वो यहाँ से ट्रेंट ने जीत लिया था। ट्रेंट ने बनाए 162, बर्मिंघम ने बनाए 116, हेल्स के 27 थे, सैम हैन के 30, एक विकेट वुड का, एक विकेट सैम कुक का। यहाँ से 38 बनाए थे जैमी स्मिथ ने, एक विकेट वोक्स का था, 2 विकेट मिलने, एक विकेट बेनी हावेल और एक विकेट मोइन अली का था। 2022 में मैच हुए इनके 2, जहां पर कि बर्मिंघम ने चेज कर दिया था, ठीक है, 145 ही बनाए थे ट्रेंट ने। उस मैच में ग्रिगोरी 35 और 3 विकेट वुड ने निकाले थे। मोइन अली के उस मैच में 52 थे, लिविंगस्टन के 51 रन थे, मोइन अली का एक विकेट, एक टॉम हैम का और 3 विकेट यहाँ से बेनी हावेल ने निकाले थे। उसके बाद में 2022 में फिर एक और मैच हुआ था इनका 6 अगस्त को, यहाँ पर ट्रेंट रॉकेट ने चेज कर दिया था टारगेट को। मतलब जनरली क्या है, टारगेट चेज करने वाली टीम जीत रही है एक्सेप्ट दिस मैच. उसके ओ सॉरी मोइन अली 35, लिविंगस्टन के सैंतालीस रन थे। वापस मोइन अली और लिविंगस्टन इस मैच में चले थे। मोइन अली का एक विकेट भी था, टॉम हैम के 2 विकेट, एक विकेट लिविंगस्टन का। यहाँ से वापस एलेक्स हेल्स 58, रूट के 34 और एक विकेट लुइस ग्रिगोरी का था। तो कुल मिला के देखो अगर कॉमन खिलाड़ी देखे जाए, Livingstone, Moeen Ali, Luke Wood, Tom Ham, Gregory, ये कुछ ऐसे खिलाड़ी जो बड़े कॉमन निकल कर आते हैं, ठीक है।
प्लेयर बैटल की बात की जाए, लियम लिविंगस्टन जॉर्डन थॉमसन के अगेंस्ट में तीन बार आउट हो चुका है। राशिद खान को काफ़ी अच्छा पिक करता है लिविंगस्टन, साठ बॉल में एक सौ एक रन बना रखे, तीन बार आउट होना फिर लाजमी है। डैन माउसली अगेंस्ट थॉमसन तीन बार आउट हो चुका है, मोइन अली अगेंस्ट राशिद खान तीन बार आउट हो चुका है, जैकब बैथल अगेंस्ट थॉमसन दो बार आउट हुआ है, ऋषि पटेल अगेंस्ट थॉमसन दो बार आउट हो चुका है। ये वाला प्लेयर बैटल आज के लिए वापस हो सकता है मोइन अली राशिद खान का, जहां पर चांसेस है मोइन अली वापस आउट हो सकता है। एलेक्स हेल्स अगेंस्ट लिविंगस्टन दो बार आउट हो चुका है भाई। बाकी मोइन अली भी सीन एबट के अगेंस्ट में दो, sorry Alex Hales against Livingstone दो बार आउट हुआ है, मोइन अली के अगेंस्ट में दो बार और एबट के अगेंस्ट में दो बार आउट हो चुका है। बाकी टॉम एल्सोप है जो कि जेम्स फुलर के अगेंस्ट में बारह बॉल बीस रन दो विकेट, और लुइस ग्रिगोरी हालांकि ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता नहीं, को बहुत नीचे आता है ग्रिगोरी। बाकी टॉम बेंटन को against Luke Wood, Chris Wood लिख दिया मैंने, ल्यूक वुड आएगा, आ, दो बार आउट कर चुका है। ठीक है, आते हैं ज़रा नेक्स्ट निकल कर अपने टीम के ऊपर। तो टीम में मैंने रखा है बेंटन को, और जैसा बोला रिस्क अगर लेना है तो वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। हेल्स है, लिविंगस्टन है, सैम हैन है, उसके बाद में यहाँ से थॉमसन हो गया, Benny Howell, Moeen Ali, Southee, Abbott, Luke Wood और यहाँ से राशिद खान हो जाते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन की अगर बात की जाए तो कैप्टन मैंने किया राशिद खान को, वाइस कैप्टन मैंने किया यहाँ से टॉम बेंटन को। तो ये जाती है फिलहाल के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो फटाफट से कर लो। बाकी ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।